Hello friends, welcome to my YouTube channel Star Classes Star Classes में आपका स्वागत है आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ साइट वर्ट्स जो साइट वर्ट्स इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी उसका हिंदी में क्या मिनिंग होता है ये भी इस वीडियो में आपको बताऊंगी ताकि आपको इसे याद करने में असानी हो ओके फ्रेंड्स और साथ के साथ मैं आपको ये भी बताऊंगी कि साइट वर्ट्स किसे कहते हैं तो अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्फुल हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल सब्सक्राइब करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज बैल ऐकन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे सब याने वाले नई वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए तो स्टाट करते हैं आज की वीडियो सबसे पहले आप ये जान लीजे कि sight words किसी कहते हैं जो words बार-बार repeat होते रहते हैं किसी sentence में, किसी paragraph में उनको हम sight words कहते हैं okay sight words पर कोई phonics rule apply नहीं होता इनकी spelling बच्चों को याद करने होती है okay देरे-देरे जब बच्चों spelling ये याद हो जाती है उसके बाद बच्चों को इसको directly बोलना होता है कि ये वाला word है okay इस पर कोई phonics rule apply नहीं होता तो आज की वीडियो में मैं आपको two letter sight words सिखाने वाली हूँ उसके बाद फिर next three letter, four letter sight words देखेंगे आने वाली वीडियो में तो आज हम सिखेंगे two letter sight words और उसका हिंदी में meaning ओके फ्रेंड्स देखें ये है am am हूँ am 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 का हिंदी में meaning होता है हूँ ये वर्ट्स बच्चों को बार बार reading करते time दिखाए देते हैं कोई भी sentence read करते हैं या वो कोई paragraph read करते हैं तो इसलिए इने को sight words कहा जाता है am whom is i as is इसको is नहीं कहेंगे इसको is कहेंगे ओके वैसे हम as को sir बोलते हैं ओके पर इस पे जो sight words होते हैं इस पे phonics rule apply नहीं होता इसको हम directly बोलते हैं is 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 का hindi में मिनिंग होता है है my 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 का hindi में मिनिंग होता है मेरा मेरा ये sight words बच्चों को reading की time पे बार बार दिखाए देते हैं okay my मेरा at a t at at का hindi में मिनिंग होता है पर if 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 to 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 ko hindi में हम कहते है ko to ka hindi meaning होता it i t it it ka hindi में meaning होता है यह यह it यह we w e we we ka hindi meaning होता हम हम we हम in i and in in ka hindi में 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 in मे so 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 ka hindi में meaning होता है is liye is liye ya to or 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 ka hindi में meaning होता ya ya n a n n ka hindi में meaning होता है ek no n o no no ka hindi में meaning होता है nahi no nahi यह words बच्चो को directly याद होने चाहिए ok तो starting में आप उनको spelling के थूई ने याद करवाए बार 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 उनको daily उनको इनकी practice करवाए ताकि बच्चो को यह देखे और तुरंत पता चल जाए कि यह word कुन सा है do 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 means कर do का हिंदी में ने गोता है कर be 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 का हिंदी में गोता है होना be by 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 का हिंदी में में गोता है दौारा by by दौारा a s as as s नहीं as as का हिंदी में में गोता है जैसे he h e he he का हिंदी में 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 किसी male person के लिए हम use करते है he on o and on on का हिंदी में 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 गोता है पर गो go का हिंदी में में नहीं गोता है जाना जाना ओक्यू फ्रेंड्स तो आज की वीडियो में मैंने आपके साथ 20 साइट वर्ट्स शेयर करें हैं इंगिश और हिंदी दोनों में I hope यह वीडियो आपके लिए helpful हो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल सब्सक्राइब करें थैंक यू फोर वचिंग मैं चैनल